नमस्कार दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल khushhal_zindagi में। तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं चैत्र नवरात्रि के बारे में और इस वीडियो में खास मैं आपको बताऊंगी कि नवरात्रि के 9 दिन आपको किस रंग के कपड़े पहनने चाहिए, यानी किस रंग के कपड़े पहनना आपके लिए शुभ माना जाएगा और किस रंग के कपड़े आपको भूल कर भी नहीं पहनने चाहिए। तो इस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आप नए हैं और अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर कर दीजिएगा। तो चलिए बिना किसी देरी के अपने वीडियो को शुरू करते हैं। तो नवरात्रि के 9 दिन माता के भक्तों के लिए विशेष महत्व रखते हैं और इस दौरान भक्त पूरे दिन उपवास रखकर माँ दुर्गा से अपने और अपने परिवार के कल्याण की कामना करते हैं। और इस साल चैत्र नवरात्रि 22 मार्च शुरू होकर 30 मार्च तक रहेगी। और नवरात्रि के 9 दिन जिस तरह माँ के अलग-अलग स्वरूपों को उनकी पसंद का भोग लगाया जाता है, उसी तरह माता के भक्त 9 दिन अलग-अलग रंग के कपड़े पहनकर माँ की उपासना करते हैं। और माना जाता है कि हर दिन की देवी को खास रंग पसंद होता है, जिसे पहनकर पूजा करने से देवी माँ प्रसन्न होती हैं। तो ऐसे में आइए जानते हैं कि नवरात्रि के दौरान देवी माँ की आराधना के लिए 9 दिन किन अलग-अलग रंगों के कपड़े पहनने चाहिए। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं माता शैलपुत्री के बारे में। तो नवरात्रि के पहले दिन देवी शैलपुत्री की पूजा की जाती है और माँ शैलपुत्री की पूजा और आराधना के लिए पीले रंग का प्रयोग किया जाता है और इस दिन पीले रंग के कपड़े पहनना उत्तम माना जाता है। दूसरा, नवरात्रि के दूसरे दिन देवी ब्रह्मचारिणी की आराधना की जाती है और इनकी पूजा में हरे रंग के कपड़े पहनने का विधान होता है और माना जाता है कि अगर आप हरे रंग के कपड़े पहनकर पूजा करते हैं तो इससे माता प्रसन्न हो जाती हैं। तीसरा, नवरात्रि के तीसरे दिन माता चंद्रघंटा की आराधना की जाती है और इस दिन स्लेटी या फिर ग्रे रंग के कपड़े पहनकर पूजा करनी चाहिए और आप चाहें तो ग्रे रंग के साथ किसी और रंग के मिक्स कपड़े पहन सकते हैं। चौथा, नवरात्रि के चौथे दिन देवी माता कुष्मांडा की पूजा की जाती है और माँ को नारंगी रंग बेहद ही पसंद होता है और इसीलिए पूजा के दौरान या फिर दिन भर नारंगी रंग के कपड़े पहन सकते हैं। पांचवा, नवरात्रि के पांचवें दिन स्कंद माता की पूजा की जाती है और इनको सफ़ेद रंग बेहद ही पसंद होता है और देवी माँ को खुश करने के लिए आप सफ़ेद रंग के कपड़े पहन सकते हैं। छठा, नवरात्रि के छठे दिन माता कात्यायनी की पूजा की जाती है और इन्हें रंगों में लाल रंग बहुत ही पसंद होता है और माँ की आराधना के लिए लाल रंग के कपड़े पहनने चाहिए और श्रृंगार के सामान में माँ लाल रंग की चूड़ियों को पसंद करती हैं। सातवां, नवरात्रि के सातवें दिन कालरात्रि की पूजा की जाती है और रात्रि के समय होने वाली इनकी विशेष पूजा में नीले रंग के कपड़े पहनने से देवी माँ प्रसन्न होती हैं। आठवां, नवरात्रि के आठवें दिन महागौरी की पूजा की जाती है और इन्हें गुलाबी रंग बेहद ही पसंद होता है और अपने दिन को शुभ बनाने के लिए आप गुलाबी रंग के कपड़े पहन सकते हैं।
नौवां, नवरात्रि के नौवें दिन माता सिद्धिदात्री की पूजा की जाती है और माँ को बैगनी या फिर जामुनी रंग बेहद ही पसंद आता है और माँ सिद्धिदात्री सब सिद्धियों को पूरा करती हैं और नौवें दिन देवी माँ को प्रसन्न करना है तो बैगनी रंग के कपड़े अवश्य पहने। तो हम बात कर लेते हैं कि नवरात्रि के दिन आपको किस रंग के कपड़े भूल कर भी नहीं पहनने चाहिए। तो नवरात्रि के दिन आपको काले रंग के कपड़े भूल कर भी नहीं पहनने चाहिए और ये रंग माता जी की पूजा के लिए शुभ नहीं माना जाता है। तो आज के लिए बस इतना ही। वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करिएगा और ऐसी वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो मिलती हूँ आपसे अपनी अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार और अपना ध्यान रखें।